हम लोग इसको integrate कैसे करेंगे तो सबसे पहले जब question आपके सामने आता है तो क्या सूचते हो, कौन सा formula लगेगा यहाँ कोई formula निलगेगा अभी क्योंकि अभी integrable form में नहीं है तो पहले हमें इसे integrable form में पहुचाना पड़ेगा, मतलब इसको pieces में break करना पड़ेगा ताकि हर part का हमें formula पता हो है ना, अभी यह उस stage पे नहीं है तो देखिए पहुचता कैसे है यह और आप math में जितने questions करते हो उससे आपको experience मिलता है है ना, उसी experience के साथ आपकी knowledge grow होती चली जाती है एका एक आपके साथ कुछ भी नहीं होने वाला है तो क्या हो जाएगा 2 के नीचे अलग यह cos square लिखेंगे और 3 sin x के नीचे अलग cos square लिखेंगे तो 2 by cos square x और minus 3 sin x upon cos square अच्छा, cos square को यहाँ पे cos x into cos x लिखने रहे हैं इसके उपर च्छत नहीं वाल लिख दे रहे हैं ठीक है? इस तरह से express कर दिया गया है d x अब ध्यान से देखिए यहाँ पे अगर हम 2 बाहर कर लेते हैं तो यह 1 by cos square सेक स्क्वार हो जाएगा तो it could be written as a integration of 2 सेक स्क्वार x और minus यह sin upon cos 10 होता है तो 3 tan x और यह क्या हो जाएगा आपका? सेक x हो जाएगा अब आपको साब साब दिखना चाहिए कि यह दोनों ही integrable form में है सेक स्क्वार x का जो anti-derivative होता है या integration होता है वो tan x होता है और जो सेक x tan x है इसका जो anti-derivative या integration होता है वो सेक x होता है तो यह दोनों आपको याद होना चाहिए ठीक है? इसका मतलब आगे integration अपना काम करेगा integration चुकि linear operator होता है तो दोनों को individually integrate कर लेगा अलग-अलग integrate कर लेगा ठीक है? तो आप लीग लोग यह 2 times sec square x dx और minus 3 constant है यह बाहर integration से कर दे रहे है डाइरेक्ट tan x और sec x dx अब इसका हम लोग ने बात किया था anti derivative क्या होता है? tan x होता है ठीक है? और minus 3 उसका होता है sec x और final रहा आपका indefinite constant c तो यह आपका final answer